bykea पार्टनर्स के लिए एक और आसानी। अब बुकिंग कबूल करने से पहले आप अपनी सवारी के लोकेशन और उसकी मंजिल के बारे में जान सकते हैं। स्क्रीन के दाएं जानिब मौजूद माइनस के निशान पर क्लिक करें और पिकअप और ड्रॉप ऑफ की तफसीलात देखें और प्लस के निशान पर क्लिक करके पिकअप के एग्जैक्ट लोकेशन जानिए। इस फीचर का मकसद आपको आसानी फराहम करना है ताकि आप अपनी मर्जी के मुताबिक बुकिंग उठाएं और खूब कमाएं। bykea लाया मोबाइल टॉप अप फीचर। अब आप bykea partner wallet में मौजूद बैलेंस से बासानी अपने या किसी के भी मोबाइल नंबर पे टॉप अप कर सकते हैं। बस वॉलेट के आइकन पर क्लिक करें, टॉप अप पर क्लिक करें। अब जिस भी मोबाइल नंबर पर बैलेंस लोड करना है उसका नेटवर्क मुंतखब करें। उसके बाद यहां पर मोबाइल नंबर दर्ज करके तस्दीक करें। उसके बाद दिए गए बंडल से अपनी मर्जी का बंडल मुंतखब करें, या अगर आप डायरेक्ट बैलेंस लोड करना चाहते हैं तो यहां क्लिक करें और बैलेंस की रकम दर्ज करें और फिर ओके कर दें। याद रहे, अपना सही नेटवर्क सेलेक्ट करना ना भूलिएगा। अब तफसीलात चेक करके टॉप अप करें पर क्लिक करें। बस कुछ ही देर में आपका बैलेंस लोड कर दिया जाएगा। टॉप अप की तफसीलात आप अपने वॉलेट में भी देख सकते हैं। मुअज़्ज़िज़ पार्टनर bykea ने फेयर ऑफर करने का फीचर मुतारिफ करवा दिया है। ये फीचर सिर्फ लोड बोर्ड पर मौजूद सवारी की बुकिंग्स पर लागू होगा। अब लोड बोर्ड से सवारी की बुकिंग उठाने पर आपको ये नई स्क्रीन दिखाई देगी जो कि रिंगर स्क्रीन से मिलती जुलती होगी। अगर आप मौजूदा किराए से मुतमईन हैं तो बुकिंग कबूल करें, लेकिन अगर आपके मुताबिक किराया कुछ ज्यादा होना चाहिए तो आप नीचे मौजूद इजाफी ऑफर्स पर क्लिक करें। आप यहाँ क्लिक करके अपनी मर्जी का किराया भी ऑफर कर सकते हैं। पर याद रहे, आपके साथ और bykea पार्टनर्स भी अपनी ऑफर्स भेज रहे होंगे, इसलिए ज्यादा ऑफर भेजने पर कस्टमर आपकी ऑफर को रिजेक्ट भी कर सकता है। ऑफर देते ही वो आपके कस्टमर तक पहुंचा दी जाएगी और कस्टमर को ऑफर कबूल करने के लिए 25 सेकंड दिए जाएंगे। आपको ये भी दिखाया जाएगा कि और कितने पार्टनर्स इस बुकिंग पर अपनी ऑफर दे रहे हैं। ऑफर कबूल होने पर आपको ये स्क्रीन दिखाई देगी और आप राइड को मामूल के मुताबिक मुकम्मल कर सकते हैं। ऑफर कबूल ना होने की सूरत में आप वापस लोड बोर्ड स्क्रीन पर आ जाएंगे। इस नए फीचर का मकसद ये है कि आप कस्टमर को अपनी मर्जी का किराया बता सकें और अपनी मर्जी के मुताबिक सवारी उठाएं और कस्टमर्स के लिए बुकिंग कैंसिलेशन कम हो। बुकिंग कबूल करने के बाद उसको मुकम्मल करना जरूरी है, वरना आपकी तकमील पर इसका बुरा असर पड़ेगा। तो अब पहले से बेहतर bykea चलाएं और खूब कमाएं।
bykea की बुकिंग मुकम्मल करने का तरीक़ेकार। bykea app खोलें, अपना रजिस्टर्ड नंबर डालें, अपना ओटीपी दर्ज करें। अगर आप इंश्योरेंस के तहफ़्फ़ुज़ के साथ काम करना चाहते हैं तो इस बटन पर क्लिक करके इंश्योरेंस कवरेज ऑन कर सकते हैं और बिस्मिल्लाह पर क्लिक करके ऑनलाइन हो जाएं। थोड़ी ही देर में रिंगर बजने पे आपको आपकी नज़दीकी बुकिंग से मैच कर दिया जाएगा और ऐसी स्क्रीन नजर आएगी। फासला, किराया देखकर बुकिंग एक्सेप्ट करें या इस क्रॉस बटन से कैंसिल कर दें। इसके अलावा शहर भर की बुकिंग रिक्वेस्ट देखने के लिए यहाँ क्लिक करें और अपनी मर्जी से बुकिंग सेलेक्ट करें। बुकिंग एक्सेप्ट करने पर आपको बुकिंग की मुकम्मल तफसीलात दिखेंगी, जैसे किराए की अंदाजन रकम, कैश में किराए की वसूली की रकम और कस्टमर का वॉलेट बैलेंस। कस्टमर से राब्ते के लिए ये कॉल का बटन भी मौजूद है। यहाँ आपको कस्टमर तक पहुंचने का अंदाजन टाइम दिखेगा और यहाँ क्लिक करके कस्टमर तक पहुंचने के लिए आप गूगल मैप भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कस्टमर की लोकेशन पर पहुंचते ही पहुंच गए के बटन पर क्लिक करें। बुकिंग स्टार्ट कर दें। मंजिल पर पहुंचकर मुकम्मल पर क्लिक करें। बुकिंग के इख्तिताम पर आपको रिसीट में बिल की तफसीलात दिखाई जाएंगी और ये कुल किराया है। अगर कस्टमर के वॉलेट से कटौती हुई है या प्रोमो कोड पे डिस्काउंट मिला है तो वो माइनस करके ये वो टोटल रकम होगी जो आपको कस्टमर से वसूल करनी है। और याद रखें, यहाँ कैश में वसूल की हुई एग्जैक्ट रकम ही दर्ज करें। अगर आपने किराए से ज्यादा कैश वसूल करके इधर लिखा है तो वो कस्टमर के वॉलेट में टॉप अप भी हो जाएगा। अब कस्टमर को रेट करें और बुकिंग मुकम्मल कर दें। शुक्रिया। bykea कार की बुकिंग मुकम्मल करने का तरीक़ेकार। bykea app खोलें, अपना रजिस्टर्ड नंबर डालें, अपना ओटीपी दर्ज करें। अगर आप इंश्योरेंस के तहफ़्फ़ुज़ के साथ काम करना चाहते हैं तो इस बटन पर क्लिक करके इंश्योरेंस कवरेज ऑन कर सकते हैं। अब बिस्मिल्लाह पर क्लिक करके ऑनलाइन हो जाएं। थोड़ी ही देर में रिंगर बजने पे आपको आपकी नज़दीकी बुकिंग से मैच कर दिया जाएगा और ऐसी स्क्रीन नजर आएगी। फासला, किराया और मिनी या एसी देखकर बुकिंग एक्सेप्ट करें या इस क्रॉस बटन से कैंसिल कर दें। इसके अलावा शहर भर की बुकिंग रिक्वेस्ट देखने के लिए यहाँ क्लिक करें और अपनी मर्जी से एसी या मिनी की बुकिंग सेलेक्ट करें। बुकिंग एक्सेप्ट करने पर आपको बुकिंग की मुकम्मल तफसीलात दिखेंगी, जैसे किराए की अंदाजन रकम, कैश में किराए की वसूली की रकम और कस्टमर का वॉलेट बैलेंस। कस्टमर से राब्ते के लिए ये कॉल का बटन भी मौजूद है। यहाँ आपको कस्टमर तक पहुंचने का अंदाजन टाइम दिखेगा और यहाँ क्लिक करके कस्टमर तक पहुंचने के लिए आप गूगल मैप भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कस्टमर की लोकेशन पर पहुंचते ही पहुंच गए के बटन पर क्लिक करें और कस्टमर के गाड़ी में बैठने के बाद बुकिंग स्टार्ट कर दें। मंजिल पर पहुंचकर मुकम्मल पर क्लिक करें। बुकिंग के इख्तिताम पर आपको रिसीट में बिल की तफसीलात दिखाई जाएंगी।
और ये कुल किराया है। अगर कस्टमर के वॉलेट से कटौती हुई है या प्रोमो कोड पे डिस्काउंट मिला है तो वो माइनस करके ये वो टोटल रकम होगी जो आपको कस्टमर से वसूल करनी है। और याद रखें, यहाँ कैश में वसूल की हुई एग्जैक्ट रकम ही दर्ज करें। अगर आपने किराए से ज्यादा कैश वसूल करके इधर लिखा है तो वो कस्टमर के वॉलेट में टॉप अप भी हो जाएगा। अब कस्टमर को रेट करें और बुकिंग मुकम्मल कर दें। शुक्रिया।
मोअज़्ज़ज़ पार्टनर आपको बताएंगे bykea wallet में जैज़ कैश से पैसे कैसे ट्रांसफ़र किए जाते हैं। आपने पहले सर्च बार में, अपने जैज़ कैश के सर्च बार में bykea लिखना है। bykea लिखेंगे तो आपके पास bykea का एक कमर्शियल पेमेंट का आइकन नज़र आएगा, उस पर क्लिक करेंगे आप और यहाँ पे आपने अपना ड्राइवर आईडी लिखना है, यानी जिस पे आप एज अ ड्राइवर रजिस्टर्ड हो। तो मेरा ड्राइवर आईडी ये है, तो मैं अपना ड्राइवर आईडी लेट से यहाँ पे वो लिख रहा हूँ। और नेक्स्ट आपने नीचे कंटिन्यू है, कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे और देन आप यहाँ पे अमाउंट लिखेंगे। याद रखिएगा कि पचास रुपये से कम आप अमाउंट इंटर नहीं कर सकते, तो पचास रुपये से ज़्यादा की आपने अमाउंट इंटर करके उसको सबमिट कर देना है। और यहाँ पे आप अपना इसको कंफर्मेशन करेंगे नेक्स्ट पे जाके और ट्रांजैक्शन कंफर्म करेंगे और देन अपना पिन कोड लगाएंगे यहाँ पे। लेट से जी मेरा पिन कोड ये है और मेरी अमाउंट जो है जैज़ कैश से मेरे bykea wallet में ट्रांसफ़र होने के लिए हमारे नुमाइंदे को रिक्वेस्ट चली जाएगी आपकी।
अस्सलाम वालेकुम bykea partners. bykea delivery booking दो तरह की होती हैं, एक सीओडी और दूसरी एनओडी। कैश ऑन डिलीवरी की बुकिंग्स उठाएं और खूब कमाएं। इस वीडियो में बुकिंग्स को पिक और मुकम्मल करने तक का आसान तरीका बताया गया है। पार्टनर ऐप पर लोड बोर्ड में इस आइकन की तमाम बुकिंग्स डिलीवरी की हैं। बुकिंग की लोकेशन और किराया इस स्क्रीन पर नजर आएगा, तो अगर ये बुकिंग आपके मतलब की है तो बुकिंग मुंतखब पर क्लिक करें। इस स्क्रीन पर बुकिंग बनाने वाले की, यानी जिसने राइड बुक की है, उनकी तफसीलात हैं, जिसमें किराया, वॉलेट बैलेंस और वसूली की रकम मौजूद है। ये पार्सल भेजने वाले की पिकअप लोकेशन है। पिकअप पर पहुंचने के बाद पहुंच गए पर क्लिक करें। पहुंचने के बाद बुकिंग बनाने वाले से किराया वसूल करें और वॉलेट के साथ दिए गए प्लस साइन पर क्लिक करके जितना किराया आपने वसूल किया है यहाँ दर्ज कर दें। बुकिंग बनाने वाले से ड्रॉप ऑफ लोकेशन लाजमी पूछें। अगर एप्लीकेशन में डाली गई लोकेशन ठीक नहीं है तो तफसीलात पर क्लिक करके इस आइकन पर क्लिक करें और सही पता दर्ज करें। और अगर कस्टमर को एक से ज़्यादा पार्सल भिजवाने हैं तो यहाँ क्लिक करके नए पार्सल की तफसीलात दर्ज करें। याद रखें, तफसीलात तब्दील करने से किराए की रकम भी तब्दील होगी, तो कस्टमर से उसी हिसाब से किराया वसूल करें। किराया और पार्सल वसूल करने के बाद बुकिंग स्टार्ट कर दें। याद रखें, बुकिंग स्टार्ट करने के बाद आप तफसीलात में कोई तब्दीली नहीं कर सकते।
अब ड्रॉप ऑफ लोकेशन पर पहुंचकर बुकिंग मुकम्मल कर दें। बुकिंग मुकम्मल करने के लिए ड्रॉप लोकेशन का बटन प्रेस करना लाजमी है। यहाँ क्लिक करके लोकेशन की तस्दीक करें, उसके बाद बुकिंग को मुकम्मल कर दें। पार्सल कस्टमर तक पहुँचाने के बाद इस स्क्रीन पर पार्सल वसूल करने वाले का नाम, मोबाइल नंबर और कस्टमर से वसूल करदा रकम दर्ज कर दें। फिर रेटिंग देकर बुकिंग का इख्तिताम करें।
bykea पार्टनर रेफर करने का तरीका बहुत ही आसान है। जिसको रेफर करना है उसके फोन पे bykea पार्टनर ऐप डाउनलोड करवाएं। ऐप पर पार्टनर का नंबर दर्ज करें। इस नंबर पे आपको वन टाइम पासवर्ड भेजा जाएगा। वन टाइम पासवर्ड दर्ज करने के बाद एसी या नॉन एसी के मुताबिक ऑप्शन सेलेक्ट करें। पार्टनर का आईडी कार्ड नंबर दर्ज करें और शहर मुंतखब करें। अब गाड़ी की फोटो अपलोड करें या गैलरी से मुंतखब करें। गाड़ी का ब्रांड, मॉडल, रजिस्ट्रेशन का साल और रंग मुंतखब करें। इसके बाद अपनी सेल्फी, सीएनआईसी की फ्रंट और बैक की फोटो, कार रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट की फोटो और ड्राइविंग लाइसेंस की फोटो अपलोड करें। ऑप्शनल में आपसे ईमेल और रेफरल नंबर मांगा जाएगा। वहां अपना रेफरल नंबर दर्ज करना लाजमी है। याद रखिए, पार्टनर को रजिस्टर करने के लिए पार्टनर के पास आईडी कार्ड, लाइसेंस और कार के पेपर्स होना लाजमी है। रजिस्ट्रेशन के दौरान रेफरल नंबर की जगह अपना bykea पार्टनर रजिस्टर्ड नंबर दर्ज करें। रजिस्ट्रेशन के दौरान आईडी कार्ड, गाड़ी के पेपर्स और लाइसेंस की फोटो वाज़ेह और साफ लगाएं, वरना अकाउंट रिजेक्ट भी हो सकता है।
अस्सलाम वालेकुम bykea पार्टनर्स। bykea डिलीवरी बुकिंग दो तरह की होती है, एक सीओडी और दूसरी एनओडी। एनओडी में कस्टमर के पार्सल के एवज़ कोई रकम वसूल करनी नहीं होगी। इस वीडियो में एनओडी बुकिंग को मुकम्मल करने का तरीका बताया गया है। पार्टनर ऐप पर लोड बोर्ड में इस आइकन की तमाम बुकिंग्स डिलीवरी की हैं। बुकिंग की लोकेशन और किराया इस स्क्रीन पर नजर आएगा, तो अगर ये बुकिंग आपके मतलब की है तो बुकिंग मुंतखब पर क्लिक करें। इस स्क्रीन पर बुकिंग बनाने वाले की, यानी जिसने राइड बुक की है, उनकी तफसीलात हैं, जिसमें किराया और वॉलेट बैलेंस है। ये पार्सल भेजने वाले की पिकअप लोकेशन है। पिकअप पर पहुंचने के बाद पहुंच गए पर क्लिक करें।
पहुंचने के बाद बुकिंग बनाने वाले से किराया वसूल करें और वॉलेट के साथ दिए गए प्लस साइन पर क्लिक करके जितना किराया आपने वसूल किया है यहाँ दर्ज कर दें। बुकिंग बनाने वाले से ड्रॉप ऑफ लोकेशन लाजमी पूछें। अगर एप्लीकेशन में डाली गई लोकेशन ठीक नहीं है तो तफसीलात पर क्लिक करके इस आइकन पर क्लिक करें और सही पता दर्ज करें। किराया और पार्सल वसूल करने के बाद बुकिंग स्टार्ट कर दें। याद रखें, बुकिंग स्टार्ट करने के बाद आप तफसीलात में कोई तब्दीली नहीं कर सकते। अब ड्रॉप ऑफ लोकेशन पर पहुंचकर बुकिंग मुकम्मल कर दें। बुकिंग मुकम्मल करने के लिए ड्रॉप लोकेशन का बटन प्रेस करना लाजमी है। यहाँ क्लिक करके लोकेशन की तस्दीक करें, उसके बाद बुकिंग को मुकम्मल कर दें। पार्सल कस्टमर तक पहुंचाने के बाद इस स्क्रीन पर पार्सल वसूल करने वाले का नाम और मोबाइल नंबर दर्ज करें। फिर रेटिंग देकर बुकिंग का इख्तिताम करें।